नमस्कार दोस्तों, omniscient चैनल में आपका स्वागत है और आज आप इस वीडियो में संविधान के बारे में बहुत सारे महत्वपूर्ण तथ्य जानने वाले थे। दोस्तों, ये ऐसे तथ्य होंगे जो कि आपका परीक्षा जो भी जिस भी स्तर का हो, चाहे वो बैंक हो, एसएससी हो, रेलवे हो या यूपीएससी, बीपीएससी या जिस तरह जिस भी राज्य की एसएससी या पीसीएस की परीक्षाएँ हो, सभी परीक्षाओं में ये संविधान सभा से रिलेटेड कुछ ना कुछ हमेशा पूछे ही जाते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में बने रहें क्योंकि आप ऐसे ऐसे फैक्ट देखेंगे जो आपको स्टैटिक जीके का जो है मज़ा देगा और पता चलेगा कि क्या कुछ खास और महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, इसे आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑन कीजिए, साथ साथ वीडियो पसंद है तो लाइक और शेयर करना नहीं भूलेंगे। दोस्तों, संविधान सभा संविधान सभा से कुछ ना कुछ प्रश्न हमेशा पूछे ही जाते हैं। देखिए, अभी तक मैंने लगभग इसी तरह के छोटे छोटे वीडियो जो कि 10-12 मिनट के हैं और 12 से 15 मिनट तक रहते हैं, जो कि छः सात मैंने अपलोड किए हैं। साथ साथ आपकी ये सीरीज चल रहा है तो इस सीरीज को जब तक चलता है आप उसका फ़ायदा उठाए, लाभ ले, क्योंकि बहुत सारे बात सिर्फ सुन लेने से ही बहुत याद रहता है। हालांकि जो डेट और नंबर है उसे आप अच्छे से याद करेंगे तो निश्चित रूप से जो है आपको सफलता मिलेगी परीक्षाओं में, आप दूसरे से अच्छे मार्क्स को प्राप्त कर पाएंगे। तो देखिए, पहला पॉइंट है कि संविधान का गठन जो हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट है कि संविधान का गठन किस मिशन की सिफारिश के आधार पर होता है, ये ऐसे ही प्रश्न पूछा जाता है। तो आप याद रखना होगा कि संविधान सभा गठन जो है cabinet mission की सिफारिश के आधार पर जो है किया गया था। अब देखिए, संविधान सभा गठन कब हुआ था, मतलब किस दौर में हुआ था। देखिए, तो जुलाई 1946 में ये ये किया गया था, ठीक है। और cabinet mission जो भारत का दौरा इसी समय हुआ था cabinet mission का। नेक्स्ट पॉइंट है जो कि ध्यान देने योग्य है कि संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये नंबर याद रखना होगा, 389 यानी तीन सौ नवासी निश्चित किया गया। संविधान सभा जो संविधान बनाना था, जिस सभा को संविधान सभा द्वारा संविधान का निर्माण किया गया, तो वहाँ तीन सौ नवासी सदस्य जो है निश्चित किए गए सबसे पहले, ठीक है, जिसमें दो सौ बानवे सदस्य ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि के लिए थे और चार जो था चीफ कमिश्नरी क्षेत्रों के लिए प्रतिनिधि थे जो कि नॉमिनेट होने थे, और तिरानवे देसी रियासतों के प्रतिनिधि थे। तो देखिए, एक्चुअली अगर इसे देखा जाए तो तीन सौ नवासी को बांट दिया गया, ठीक है, जो कि ब्रिटिश प्रांत वैसे प्रांत है जहां पर सीधा अंग्रेजों का शासन था, वैसे प्रांतों को ब्रिटिश प्रांत कहा था और कहा जाता है। दो सौ बानवे थे और चार चीफ कमिश्नरी वाला क्षेत्र था, और यहाँ जैसे हैदराबाद के रियासत और भी बहुत सारे जूनागढ़, तो इस तरह के जो रियासत थे जो कि 550 जो आज़ादी के समय आसपास के लगभग था, साढ़े पाँच सौ के आसपास। तो देखिए वैसे रियासतों में तिरानवे देसी रियासतों के प्रतिनिधि को जो चुना गया था संविधान सभा द्वारा कि संविधान सभा में इनके सदस्य आएँगे। अब देखिए नेक्स्ट जो पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट है, बात को थोड़ा ध्यान से सुनेंगे कि संविधान सभा का चुनाव कब हुआ था। देखिए जुलाई 1946 में जो है संविधान सभा का चुनाव, इस बात को तो याद रखना है, संविधान सभा का चुनाव जुलाई उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। और देखिए तीन सौ नवासी सदस्य जैसा कि मैंने बताया संविधान सभा के लिए, उसमें से प्रांतों के लिए निर्धारित था दो सौ छियानवे सदस्य, ठीक है, प्रांतों के लिए दो सौ छियानवे सदस्य निर्धारित किए गए थे, चुनाव हुए थे उसमें, जिसमें से कांग्रेस को 208 वोट मिला था, मतलब एक्चुअली सीट आई थी 208, मुस्लिम लीग को तिहत्तर, ठीक है, और 15 अन्य जो 15 थे, अन्य दल जो थे उनको 15 और स्वतंत्र उम्मीदवार उन्हीं में थे, यानी 15 ऐसे चुन के आए थे जो कि अन्य दलों से थे और स्वतंत्र उम्मीदवार थे। तो बहुत सारे दल थे उस समय भी। अब देखिए संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? देखिए एक्चुअली जब चुनाव हो गया तो चुनाव के बाद पहली बैठक का होना भी तय था। तो देखिए 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, इस डेट को याद रखना होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है दोस्तों, 9 दिसंबर 11 दिसंबर, ठीक है, तो याद रखना होगा 9 दिसंबर 11 दिसंबर को अच्छी तरह से साथ साथ तेरह, तो ये नौ ग्यारह तेरह दिसंबर को याद रखना होगा। क्या क्यों? देखिए 9 दिसंबर को क्या होता था, सबसे बड़ी बात जो कि 9 दिसंबर को हुआ था कि सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है, जो कि अस्थाई अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे इसी तारीख को, ठीक है, 9 दिसंबर को। तो दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन हॉल में, जिसे अब संसद भवन के केंद्रीय कक्ष के नाम से जाना जाता है, इसी में हुआ था पहली बैठक 9 दिसंबर को, और सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। तो इस बात को बहुत ही ध्यान देना, ध्यान देने योग्य है और आप इसे अच्छे से याद रखेंगे कि 9 दिसंबर को सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया संविधान सभा में। क्योंकि ऐसा क्यों सच्चिदानंद सिन्हा ही को क्यों चुना गया? क्योंकि ये जो तीन सौ नवासी सदस्य चुने गए थे उनमें सबसे बुजुर्ग थे, वृद्ध थे, इसीलिए सच्चिदानंद सिन्हा जो कि बिहार के थे इनको चुना गया था और सभी राज्यों से प्रतिनिधि चुन चुन कर भेजे गए थे, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है मुस्लिम लीग ने इस बैठक का क्या किया, बहिष्कार कर दिया, क्योंकि कितना सीट आए थे मुस्लिम लीग को, तो मात्र तिहत्तर सीट आए थे। देखिए तिहत्तर सीट आए थे, इसलिए जाहिर सी बात है वे जान रहे थे कि जो उनकी मांग थी जो कि उन्नीस सौ चालीस से चली आ रही थी, पाकिस्तान की अलग मांग, अलग राष्ट्र को मांग कि अलग राष्ट्र बने, अलग राष्ट्र बने, तो ये मांग पूरा नहीं होने वाला था, उनके लिए संविधान नहीं बनने वाला था, क्योंकि तिहत्तर सीट था। देखिए इस बैठक का बहिष्कार इसलिए उन्होंने कर दिया और पाकिस्तान के लिए स्पष्ट रूप से अलग मांग का प्रारंभ कर दिया मुस्लिम लीग ने। देखिए हैदराबाद, हैदराबाद एक ऐसा देसी रियासत था जिसने कि जिसके प्रतिनिधि संविधान सभा में सम्मिलित नहीं हुए। तो इस बात को ध्यान रखना होगा कि हैदराबाद देसी रियासत संविधान सभा में शामिल नहीं हुई थी। नेक्स्ट जो है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट, और कि प्रांतों और देसी रियासत को 10 लाख की आबादी पर एक स्थान का आवंटन किया गया था। जाहिर सी बात है देसी रियासत के लिए चुनाव उनाव नहीं हुए थे और जो आवंटन एक्चुअली चुनाव हुए ही नहीं थे, संख्या के आधार पर, जनसंख्या के आधार पर, जनसंख्या के अनुपात के आधार पर जो है प्रांत हो या देसी रियासत हो, दोनों को स्थान दिया गया था। क्योंकि उस समय निर्वाचन का कोई खास वैकल्पिक व्यवस्था नहीं किया गया था, जैसे कि आज के समय में भारत निर्वाचन आयोग है और जो कि चुनाव कराती है, उस समय ऐसा नहीं था। इसलिए जो जनसंख्या के आधार पर ही प्रांत और देसी रियासत का स्थान का जो है आवंटन किया गया था। अब देखिए, संविधान सभा में ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ छियानवे प्रतिनिधियों का विभाजन जो है किया गया था। मान लीजिए कि अंग्रेजों अंग्रेजों द्वारा जो प्रांत बनाए गए थे, ब्रिटिश प्रांत, तो संविधान सभा में क्या हुआ कि दो सौ छियानवे प्रतिनिधियों का विभाजन कर दिया गया। यानी जो प्रांत थे उस प्रांत से दो सौ छियानवे प्रतिनिधि लिए गए किस आधार पर, तो सांप्रदायिक आधार पर। अब वो सांप्रदायिक आधार यानी कि समुदाय धर्म के आधार पर, जैसे कि सामान्य यानी कि हिंदू से दो सौ तेरह सदस्य प्रतिनिधि चुने गए, जबकि मुस्लिम से दो उनासी प्रतिनिधि को चुना गया और सिख से चार प्रतिनिधि को चुना गया था। तो ये था दो सौ छियानवे का, इसको बांट दीजिएगा दो सौ छियानवे। अब देखिए नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि दस दिसंबर, एक्चुअली ग्यारह दिसंबर को क्या हुआ। देखिए ग्यारह दिसंबर नौ, तो नौ दिसंबर को तो अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा बने गए, बने थे, लेकिन ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया गया, एक्चुअली निर्वाचित किया गया था ग्यारह दिसंबर को। दो दिन बाद ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष बन गए। अब इसके देखिए दो दिन बाद यानी कि तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को ही पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारतवर्ष को एक स्वतंत्र संप्रभु तंत्र घोषित करने और उसके भावी शासन के लिए एक संविधान सभा, एक संविधान बनाने के दृढ़ संकल्प से उद्देश्य संकल्प प्रस्तुत किया था। तो देखिए उद्देश्य संकल्प प्रस्तुत किया गया था तेरह दिसंबर को और इसे उद्देश्य प्रस्ताव के नाम से जाना जाता है। तो तेरह दिसंबर को उद्देश्य प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा जो है पारित करवाया गया था, प्रारंभ प्रस्तुत किया गया था। उस प्रस्तुत प्रस्तुति के बाद क्या हुआ था, देखिए जो है 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा द्वारा स्वीकृत कर लिया गया और उसके आधार पर संविधान सभा ने अनेक समितियां नियुक्त किया, तो अनेक समिति को नियुक्त किया और वे समितियां जो बहुत ही प्रमुख है और भी प्रमुख प्रमुख समिति है। लेकिन देखिए दोस्तों ये जो प्रमुख समितियां थी जैसे कि संघ संविधान समिति, ये जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष बनाए गए। संघ शक्ति समिति इसके भी अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू को ही बनाया गया। उसके बाद संचालन समिति का अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया, जो कि संविधान सभा के अस्थायी सदस्य अध्यक्ष भी थे। और प्रांतीय संविधान समिति जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल के हाथों में रखी गई और इन्होंने ही जो है पूरे भारत को, खासकर देसी रियासतों को अपने भारत में समाहित किया। तो इनके बिना ये होना नहीं था, तो अध्यक्ष यही थे, इसलिए इनको इस, इनका, इनको श्रेय जाता है भारत को एक तंत्र, एक राष्ट्र बनाने में। उसके बाद झंडा समिति के अध्यक्ष जे बी कृपलानी को जो है बनाया गया था। और प्रारूप समिति जो कि बहुत संविधान सभा संविधान को बनाने में जो मुख्य भूमिका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का रहा तो ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, इसीलिए इनका रहा। तो दोस्तों नेक्स्ट है कि बी एन राव, देखिए वो तो समिति से रिलेटेड था, पहले मैंने बता दिया, लेकिन क्या था कहानी? देखिए बी एन राव ने तैयार किया था संविधान के प्रारूप पर विचार करने के लिए संविधान, ठीक है तो बी एन राव द्वारा तैयार किया गया था। उसी उसी जिन बी एन राव द्वारा जो तैयार किया गया था तो संविधान के प्रारूप पर विचार करने के लिए जो है संविधान सभा द्वारा जो है उनतीस अगस्त, ठीक है, उनतीस अगस्त दो हज़ार, एक्चुअली यहाँ पर क्षमा उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है एक संकल्प पारित करके प्रारूप समिति का गठन किया गया था और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को जो है इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। इसीलिए जो है इन, इन्हीं के द्वारा जो है प्रारूप समिति के जो कि अध्यक्ष थे और संविधान सभा इन्हीं के द्वारा जो है बनाया गया। देखिए, चूँकि ये बहुत ही बड़े कानून के ज्ञाता थे और बहुत ही बड़े विद्वान थे, इसीलिए शायद इनको प्रारूप समिति का अध्यक्ष भी नियुक्त किया गया। अब देखिए, तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को योजना के अनुसार जो है देश का बंटवारा हो जाने पर भारतीय संविधान की कुल सदस्य संख्या 324 नियत की गई, ठीक है। तो देश का बंटवारा हो जाने के बाद जो है तीन सौ चौबीस नियत की गई, जिसमें 235 स्थान प्रांतों के लिए और नवासी स्थान देशी रियासतों के लिए रखे गए थे। अब देखिए, देश के विभाजन के बाद संविधान सभा का पुनर्गठन हुआ। ये पुनर्गठन 31 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, संविधान देश विभाजन के बाद संविधान सभा का पुनर्गठन 31 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया। देखिए, 31 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के सदस्यों कुल संख्या कितनी थी? दो सौ निन्यानवे। इस बात को याद रखना होगा कि आज़ादी के बाद जब देश का बंटवारा हो गया, संविधान पाकिस्तान अलग राष्ट्र बन गया, तो संविधान सभा के सदस्यों की संख्या दो सौ निन्यानवे थी, यानी कि तीन सौ में एक कम थी, और जिसमें प्रांतों के लिए दो सौ उनतीस और देसी रियासतों के लिए सत्तर सदस्यों का निर्धारण हुआ। तो कैसे कैसे जो है घटते गया है, ठीक है। पहले कुछ और था, अब कुछ और हो गया। आज़ादी के बाद भारत के जब स्वतंत्र भारत अकेले हो गया, यानी कि पाकिस्तान जब बट गया। अब देखिए, प्रारूप समिति ने जो है इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को संविधान सभा को अपनी रिपोर्ट पेश कर दी। प्रारूप समिति जो कि जिसने संविधान का मतलब पूरा एक तरह से विचार विमर्श करने के बाद जो है अपनी रिपोर्ट सौंपी, तो वो इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को। तो रिपोर्ट कब प्रारूप समिति ने सौंपी है, इससे रिलेटेड भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है इस बात को याद रखना। खासकर तिथि को उन्नीस सौ अड़तालीस में किया गया था, साल भी याद रखिए उन्नीस सौ, ठीक है, साल भी याद रखने से भी बहुत कुछ होता है, क्योंकि साल ही पूछा जाता है, तिथि नहीं पूछी जाती है। अब देखिए नेक्स्ट जो है दोस्तों कि संविधान सभा द्वारा वाचन हुआ है, मतलब विचार विमर्श किए गए, ठीक है। ये देखिए संविधान सभा में तीन वाचन हुए थे, यानी प्रथम वाचन जो हुआ था ये चार नवंबर, यानी चार नवंबर से नौ नवंबर, पाँच दिनों के लिए हुआ था, एक्चुअली छः दिन हो जाते हैं, तो चार नवंबर से नौ नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस तक हुआ था। द्वितीय वाचन जो हुआ था वो पाँच नवंबर, ठीक है, पाँच नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस से, ठीक है, ये अड़तालीस याद रखेंगे, एक्चुअली नहीं, ये पाँच नवंबर उन्नीस सौ उनचास तो ये पंद्रह नवंबर है तो पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस से जो है सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक, ठीक है? तो लगभग एक साल हो जाते हैं, अगर पंद्रह नवंबर उन्नीस हो जाता तो एक साल हो जाता है तो द्वितीय वाचन ये हुआ। तृतीय वाचन जो है उसी साल, यानी कि उन्नीस सौ उनचास में चौदह नवंबर से जो कि शुरू हुआ और जाकर ये ख़त्म हुआ छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, जिस दिन संविधान सभा को लागू किया गया, ठीक है? तो ये 26 नवंबर, यानी तृतीय वाचन में जो इसे संविधान सभा को लागू, संविधान सभा द्वारा जो संविधान को लागू किया गया था। अब देखिए, संविधान को बनाने में दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा और संविधान सभा को स्वतंत्र भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार करने का जो ऐतिहासिक कार्य पूरा करने का करने में लगभग तीन साल, जो कि यही है, दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन। अब देखिए दोस्तों भारतीय संविधान ने कुल ग्यारह सत्र आयोजित किए थे, जिनकी कुल अवधि जो एक सौ पैंसठ थी, तो एक सौ पैंसठ दिन की अवधि थी। अब देखिए नेक्स्ट जो है, भारत संविधान के ग्यारहवें सत्र के अंतिम दिन, यानी कि जो 26 नवंबर 1950 को, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, क्षमा करेंगे टाइपिंग मिस्टेक है, तो उन्नीस सौ उनचास को संविधान, भारत संविधान अपनाया गया और इसी दिन जो है संविधान में 22 भाग तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां को जो है शामिल किया गया था। तो संविधान में जो शुरुआती संविधान था उसमें 22 भाग तो थे ही, अनुच्छेदों की संख्या तीन सौ पंचानवे और अनुसूचियां 8 थी, लेकिन वर्तमान में भी 22 भाग ही हैं, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद ही और अनुसूचियां ये 8 से 12 हो गई हैं। नेक्स्ट जो है कि इस तिथि को आ, क्या जो कि जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है को का जो उल्लेख भारतीय संविधान की उद्देशिका में इस प्रकार मिलता है। तो ठीक है, तो अब देखिए 24 जनवरी 1950 को, देखिए 24 जनवरी 1950 को माननीय सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे। तो जो 24 जनवरी 1950 को ही आखिरकार जो है संविधान पर सिग्नेचर हो कर दिया गया और ताकि लागू हो सके संविधान और भारत का संविधान पूरे रूप से जो है पूरे रूप से, इसलिए मैंने कहा, मैं कह रहा हूँ क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है संविधान सभा द्वारा ठीक है, कुछ जैसे कि 15 अनुच्छेदों को जो है उसी दिन परिवर्तित कर दिया था, यानी चूंकि लागू हो गया था, आंशिक रूप से लागू कर दिया गया था। अब देखिए अनुच्छेद संख्या पाँच, छः, सात, आठ, नौ, साठ, तीन सौ चौबीस, छियासठ, तीन सौ अड़सठ, तीन सौ बहत्तर, तीन सौ अस्सी, तीन सौ अठासी, तीन सौ इक्यानवे और तीन सौ बानवे और तीन सौ तिरानवे को छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही परिवर्तित कर दिया गया था, जबकि शेष संविधान को जो है यानी कि लागू किया गया था एक्चुअली ठीक है तो ये सारे संविधान पहले ही लागू अनुच्छेद जो थे, आर्टिकल जो थे, ये पहले ही लागू कर दिए गए थे। और बाकी जो बचे हुए थे शेष, उसको 26 से जनवरी 1950 को लागू किया गया। उसी दिन से संविधान पूरे रूप से जो है अस्तित्व में आ गया और इसी दिन से जो है संविधान सभा का भी अस्तित्व समाप्त हो गया, क्योंकि संविधान सभा का काम संविधान का निर्माण करना था, जो कि 26 जनवरी 1950 को आखिर रूप से लागू होते ही ये समाप्त हो गया था। अब देखिए उन्नीस सौ बावन में नई संसद गठन होने तक अंतरिम संसद का कार्य संविधान द्वारा ही किया गया था, ठीक है, तो संविधान सभा द्वारा किया गया था। हालांकि जो भी अब कुछ खास और महत्वपूर्ण तिथियां हैं। एक बार और दोस्तों कि संविधान का जो निर्माण है उस पर जो पैसे खर्च हुए थे तो छः दशमलव चार करोड़ रुपए के आसपास जो है धनराशि खर्च की गई थी, ठीक है। तो ये तो कुछ खास और इम्पोर्टेंट बात था। और साथ में ये भी कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जिस दिन सिग्नेचर हुआ था, छब्बीस, उस दिन जो है एक्चुअली जिस दिन पारित हुआ था तो उस दिन संविधान सभा में दो सौ चौरासी सदस्य उपस्थित थे, ठीक है, इतने सदस्य उपस्थित थे। अब उसके बाद देखिए अब जो फैक्ट है इंपॉर्टेंट है कि संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई, इसको याद रखिए पॉइंट वाइज, जो कि मैंने अभी ऊपर बताया था उसी को मैंने वापस आपके लिए लिखा है ताकि आपको समझ में आ जाए तिथि। तो जैसे संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था, उसका उद्देश्य संकल्प 13 दिसंबर, हालांकि 11 दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान के सभा का अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। संविधान पारित हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, सदस्यों ने हस्ताक्षर किए थे 24 जनवरी 1950 को। ये संविधान सभा का आखिरी बैठक इसी दिन हुआ था। देखिए संविधान सभा की अंतिम बैठक जो 24 जनवरी 1950 को ही हुआ था, इसी दिन संविधान पर सिग्नेचर किए गए थे। अब राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति कब बने तो 24 जनवरी 1950 को ही सिग्नेचर करते ही राष्ट्रपति बन गए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उसके बाद संविधान अस्तित्व में आया और संविधान सभा संविधान सभा का अस्तित्व समाप्त हुआ। देखिए संविधान जैसे ही अस्तित्व में आया और संविधान उसी तरह उसी क्षण जो है उसका अस्तित्व समाप्त हो गया। ये 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुआ। दोस्तों ये थे फैक्ट्स संविधान से जुड़ा हुआ। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, संविधान से जुड़े हुए कुछ खास और महत्वपूर्ण टॉपिक्स पे जो फैक्ट्स था उसके साथ कैसा लगा मुझे अपने कमेंट के माध्यम से बताएं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए, लाइक करने से वीडियो की गुणवत्ता के बारे में पता चलता है। तो दोस्तों thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।